यह भीहार के डॉक्मेंट लिस्ट है और यह आपको ऐगर भीहार के किसी भी कॉलिजों में अगर आप tu ले रहे है तो आपके पास तो आरो एक रूटाइम है संटरwenyal होने चाहिए अगर और आपके पाइस में ऐसे कोई वी एक documentary नहीं है, तो प्लीज बनवालीजीए और प्लीज इसका screenshot भी ले लीजे कि इसमें से कोई document ऐसे है जो एक दो दिन में नहीं बन पाते है, इसलिए आपको ये अभी से ही ready रखने होगी counseling के वक आपको ये सारे documents online, अगर online form fill up करना तो online submit करने होगे और आपको online जो form website पर form fill up करेगे, उसके भी print out आपको निकालने है और ये सारे जितनी भी documents है सबके print out plus two copy zeroes two or three copy plus आपके पास photo होने चाहिए और photo भी वो जो आपने admin card पर attach किये है ये document list 2021 के है जो website पर आये थे इसी से related इस बार भी आये तो आपको ये documents ready रखनी होगी first जो आपका college living है या फिस्कुल ट्रांसफर certificate वो last इंस्टिटीट के होने चाहिए जिस 12th के अगर आप 12th के बाद नीट का एक्जाम दे रहे हो तो 12th का होने चाहिए अगर बीसी के बाद दे रहे हो तो बीसी का living certificate होने चाहिए second character certificate होने चाहिए allotment letter होने चाहिए जो अगर आपको प्रोविशनल merit list निकलेगा तो आपको एक letter आएगा उसका print out निकाल कर उसकी दो या team coffee jerogs भी रखना है admit card जो आपको एक्जाम दे पहले मिले थे rank letter जो आपको अभी result अनाउंस जब हुआ जो आपको result मिला उसका print out marks statement score card होई है 10th, admit card, mark sheet and pass certificate 10th, admit card admit card मनला hall ticket जो आपको इस्तिव होते है एक जाम से पहले mark sheet और pass certificate भी होना चाहिए 12th का भी वैसे ही है procedure फिर आपके पाँ affidavit होना चाहिए अगर आपने gap की 12th के बाद मनला एक दो साल आपने कोई भी study ने कि किसी भी film में आपने study ने के बस need preparation किया तो आपके पास वो living certificate होना चाहिए card certificate होना चाहिए अगर आप किसी card से belong करते है तो अगर नहीं तो आपको जनरल के लिए कोई certificate की नेड नहीं है 10th, admit card, mark sheet पीसे बताये तना 11th number 2 EWS certificate होना चाहिए EWS अगर आप EWS काटेग्री से बिलोंग काते है तो residential certificate होना चाहिए जो कि domicile बोल सकते है आपको domicile होना चाहिए अगर आप state quota की ठूरू जाते है तो अगर आप All India quota की ठूरू जाते है तो आपको domicile की कोई जरूरत नहीं है इतना यार रखिएगा कि अगर आपको state quota मतलब अपने ही state में college चाहिए वो भी state quota की ठूरू जा रहे तो आपको domicile होना जरूरी है आधार काट कोपी migration certificate अगर आप migrate हो है मतलब आपने 10T UP से किया और आप 12 आप बिहार में करें चाहिए उसका migration certificate होना चाहिए passport site photograph फोटोग्राफ होना चाहिए जब जो आपने admit card पे या फिर need application form fill up करते वाग attached के अगर फोटो होना चाहिए self attached two sets photo को भी ओपो documents मैंने बोला ना उपर के जिनने भी documents मैंने बटाए उसके 2 या 3 reset होने चाहिए और अगर आपका marriage list में नाम आता है और आपको कोई भी college all out होते है तो उस center पे जाते वक्ट आपके साथ एक guardian होना चाहिए जिसमें आपके mother, father या फिर brother भी हो सकते हैं लेकिन आप से बरे हो अके अगर आपके ये information पसे लाई हो तो प्लीज मेरे channel को subscribe, share and like केजिए और thank you for watching झाव झाब है झाव